Hello and welcome to the class. Realist school हम पढ़ रहे थे और realist school में हमने अमेरिकन स्कूल को कंप्लीट कर लिया था। स्कैंडिनेविया के लिए मैंने आपसे पूछा था कि अगर आपको पढ़ना हो तो आप मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, तो कुछ ने किया कमेंट, तो इसीलिए आज हम स्कैंडिनेवियन रियलिस्ट को भी स्टडी करके इसको भी फिनिश कर देते हैं। तो स्कैंडिनेवियन रियलिस्ट को समझने से पहले समझते हैं कि स्कैंडिनेविया क्या है। ये कंट्रीज़ हैं नॉर्थ यूरोप में, नॉर्वे, डेनमार्क और इसके अंदर आता है स्वीडन और कहीं कहीं पर फिनलैंड और जो आयरलैंड को भी इसके अंदर इंक्लूड किया गया है। इसके अलावा कुछ आइलैंड्स भी हैं जो स्कैंडिनेविया बनाते हैं। अब स्कैंडिनेविया रियलिस्ट पे चलते हैं तो पहली बात तो समझिए कि ये स्कूल कहा जा सकता है कि नहीं। इसके संदर्भ में, इसके कॉन्टेक्स्ट में डायस ये बोलते हैं कि ऐसा कोई स्कूल मुश्किल से ही मिलेगा जिसको बोल सकते हैं स्कैंडिनेवियन रियलिज्म। ऐसा क्यों? क्योंकि जो इंडिविजुअल्स हैं ना इस ग्रुप से जो बिलोंग करते हैं, जो एक्सपोनेंट्स हैं इस ग्रुप के, वो लोग क्या है, उनकी अलग अलग ओपिनियन है और हम एक स्कूल ऑफ थॉट में या ग्रुप में ऐसे लोगों को रखते हैं जो कि सेम थॉट रखते हों। जैसे मैंने आपको लास्ट क्लास में बताया था, अगर हम सब लॉ स्टूडेंट के हैं, मतलब लॉ स्टडी करते हैं तो हमको लॉ स्टूडेंट बोलेंगे। जो सब साइंस की स्टडी करते हैं तो उनका एक अलग ग्रुप हो गया साइंस स्टूडेंट। जैसे हम टेंथ ट्वेल्थ में थे उनके अलग अलग ग्रुप बन जाते थे, अलग अलग क्लासेस होती थी। बिल्कुल सेम इसी तरीके से जो एक तरीके के मानने वाले जो लोग होंगे उनको एक ग्रुप में रखा जाएगा। तो यहाँ पर jurisprudence के कॉन्टेक्स्ट में भी जब हमने बात करी स्कूल ऑफ थॉट की, तो स्कैंडिनेवियन रियलिज्म भी कहीं अछूता नहीं रहेगा इस बात से। अगर एक जैसे मानने वाले लोग होंगे तभी स्कूल बनेगा। तो डायस कहते हैं लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पर जो एक्सपोनेंट हैं स्कैंडिनेवियन रियलिस्ट में, वो लोग अलग अलग बात सोचते हैं और रखते हैं। जैसे कि अगर हम बात करें ओलिवर क्रोना की, तो वो चले जाते हैं अपनी स्टडी में सोशियोलॉजिकल एस्पेक्ट की तरफ, और अगर बात करें रोज़ की तो वो चले जाते हैं लीगल पॉजिटिविज्म की तरफ। ये कौन है ओलिवर क्रोन और रोज़, ये एक्सपोनेंट है इसी के, हमारे स्कैंडिनेवियन रियलिस्ट के। तो उनकी थ्योरी जो है, उनकी जो फिलोसफी हो गई, आइडियोलॉजी हो गई, वो अलग अलग हो जाती है, इसीलिए हम एक स्कूल इसको नहीं बोल सकते, ऐसा डायस कहते हैं। फिर स्कैंडिनेवियन रियलिज्म की बात करें तो ये बेसिकली क्या है, मेटाफिजिक्स स्केप्टिकल है। अब मेटाफिजिक्स क्या होता है? मेटाफिजिकल एक फिलोसफी की एक ब्रांच है जहाँ पर नॉलेज, ट्रुथ, इन सबको स्टडी किया जाता है। और ये लोग कैसे हैं, स्केप्टिकल हैं। स्केप्टिकल का मतलब जो संदेहपूर्ण दृष्टि से देखते हैं, जो संदेह रखते हैं। तो मेटाफिजिक्स को ये लोग मानते नहीं हैं, बल्कि इनको क्रिटिक करते थे, यानी कि इनके क्रिटिस क्रिटिसिज्म में ये लोग यकीन रखते हैं। इनके क्रिटिक्स हैं, मेटाफिजिक्स के क्रिटिक्स कौन है, स्कैंडिनेवियन रियलिज्म। ये लोग क्या करते हैं, नेचुरल फिलोसफी को टोटली रिजेक्ट करते हैं। जस्टिस का कोई ऐसा आइडिया जो कि बात करता है पॉजिटिव सिस्टम ऑफ लॉ से रिलेटेड, उसको कंट्रोल करता हुआ, डायरेक्ट करता हुआ आता हो, तो उसको भी रिजेक्ट करते हैं और नेचुरल फिलोसफी को भी ये लोग रिजेक्ट करते हैं। स्कैंडिनेवियन रियलिस्ट जो है वो हेगरस्ट्रोम को अपना स्पिरिचुअल फादर मानते हैं। उसके बाद में इसके जो इंपॉर्टेंट एक्सपोनेंट है वो Oliver Crona, Rose in A V Lundstedt है, ये सब हेगरस्ट्रोम के शिष्य रहे।
फिर उसके बाद आ जाइए, जब हम बात करते हैं कि जूरिस्प्रूडेंशियल कैंप की, इसके लीगल रियलिज्म की, तो बेसिकली ये क्या है, ये लोग वो स्कॉलर हैं जो बात करते हैं कि लीगल कंसेप्ट, टर्मिनोलॉजी या वैल्यूज़ हैं वो एक्सपीरियंस, ऑब्जर्वेशन और एक्सपेरिमेंटेशन से आती हैं और नेचुरल लॉ को रिजेक्ट करते हैं। ये हमने लास्ट क्लास जब realist school की पढ़ी थी, अमेरिकन रियलिस्ट की, तो वहाँ पे भी स्टडी किया था कि नेचुरल लॉ को ये लोग नहीं मानते। ये लोग कहते हैं कि जो रियलिटी पे बेस्ड है, मतलब जज बनाते हैं कानून जब वो डिसाइड करते हैं कोई केस, बस वही उनके ऑब्जर्वेशन पे, उन पे एक्सपेरिमेंट पे, एक्सपीरियंस पे डिपेंड करता है लॉ, तो वही चीज़ ये लोग भी मानते हैं। अब सब स्टार्ट करते हैं axel hagerstrom से, जो कि एक लॉयर नहीं थे, एक फिलोसफर थे। अब आप बात करेंगे फिलोसफर थे तो कैसे उन्होंने ये जो थॉट दिया किस तरीके से। देखिए ये हमने पहले भी पढ़ा है कि मेटाफिजिक्स जो है वो एक ब्रांच ऑफ फिलोसफी है ना, तो जब ये फिलोसफर थे तो इन्होंने मेटाफिजिक्स को भी पढ़ा होगा, तो उन्होंने कहा मेटाफिजिक्स के जो कंसेप्ट्स हैं ना वो शाम कंसेप्ट्स है। अगर हम लोग की बात करें तो वो शाम कॉन्सेप्ट्स है, मतलब कि वो एक धोखा लगता है, फ्रॉड टाइप लगता है, वो सिर्फ एक जादू है शब्दों का, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। उन्होंने कहा कि जो लॉ और एथिक्स हैं वो क्या फर्टाइल सोर्सेज हैं मेटाफिजिक्स के, उनका अटेंशन इसी बात पे था कि लॉ एंड एथिक्स जो है वो पर्टिकुलरली फर्टाइल सोर्सेज हैं मेटाफिजिक्स के, इस तरीके उनका ध्यान गया था। उन्होंने कहा कि जो लीगल फिलोसफी है वो सोशियोलॉजी ऑफ लॉ से आती है, लेकिन एम्पेरिकल इन्वेस्टिगेशन के बिना आती है, एम्पेरिकल इन्वेस्टिगेशन उसमें नहीं होती। अब ये एम्पेरिकल इन्वेस्टिगेशन मैं यहाँ नहीं पढ़ाऊंगी क्योंकि मैं जब realist school हमने पढ़ा था, american realist school स्पेसिफिकली, तो वहाँ पर मैं सब समझा चुकी हूँ। अगर दोबारा समझाऊंगी तो अननेसेसरी क्लास लेंदी होती चली जाएगी। तो एम्पेरिकल इन्वेस्टिगेशन वहाँ ज़रूर देखिएगा क्या होता है। तो बोल रहे हैं कि सोशियोलॉजी ऑफ लॉ है जो जिसमें कि एम्पेरिकल इन्वेस्टिगेशन नहीं होगा, लेकिन कंसेप्चुअल, हिस्टोरिकल और साइकोलॉजिकल एनालिसिस होगा। फिर आगे हेगरस्ट्रॉम कहते हैं कि एम्पेरिकल बेसिस ऑफ अगर राइट्स की बात करें तो बोल रहे हैं कि मैंने मतलब ढूंढने की कोशिश की, अगर हम देखें कि हेगरस्ट्रॉम ने क्या किया तो उन्होंने कोशिश की कि जितने भी राइट्स हैं उनको एम्पेरिकल बेसिस को ढूंढे, मतलब उनके बेसिस को ढूंढने की कोशिश की, पहले डिस्कवर किए उनके बेसिस, कौन से बेसिस, एम्पेरिकल, फिर वो एक एक करके सबको डिसमिस करते चले गए। उन्होंने कहा कि जब एक फैक्चुअल बेसिस की बात करें कि कहाँ से आते हैं अधिकार, तो बोल रहे हैं कि जो अधिकार हैं वो किसी एक्सटर्नल अथॉरिटी की ना तो कमांड से आ सकते हैं, ना तो जो प्रोटेक्शन गारंटी करती है वहाँ से आ सकते हैं। इसीलिए उन्होंने क्या किया, इन्वेस्टिगेट किया हिस्टोरिकल बेसिस को। अब हिस्टोरिकल बेसिस को जब जो है उन्होंने इन्वेस्टिगेशन करने की कोशिश की हिस्टोरिकल बेसिस ऑफ राइट को, तो उन्होंने जर्मन और रोमन लॉ को बहुत ज़्यादा स्टडी किया। तो उन्होंने यह माना कि जो मॉडर्न लॉ है वो भी एक रिचुअलिस्टिक एक्सरसाइज है, ठीक है, रिचुअलिस्टिक एक्सरसाइज है। उनका कहना था कि राइट एंड ड्यूटीज़ ये मीनिंगलेस है क्योंकि उनको हम कभी भी साइंटिफिकली वेरीफाई या प्रूफ नहीं कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि एक व्यक्ति जो होता है वो जो है अच्छा तभी लड़ सकता है जब उसे यकीन होता है कि उसके पास कुछ अधिकार है। उन्होंने रोमन और ग्रीक लॉ को जो है वो कोशिश की उनके हिस्टोरिक में हिस्टोरिकल बेसिस को जानने की, एक्सटेंसिवली उसको जो है एक्सटेंसिवली उन्होंने स्टडी किया उसको।
उन्होंने ये माना कि जैसे कि क्लासिकल लॉ है उस तरीके से मॉडर्न लॉ भी रिचुअलिस्टिक है नेचर में। उन्होंने कहा कि लॉ और रिचुअल के बीच में ऐसा ही संबंध है जैसे कि लीकर और कंटेनर के बीच में है। भाई अगर हमें लीकर को लेना है तो कंटेनर की ज़रूरत पड़ेगी, लेकिन कंटेनर को तो हम नहीं ले सकते, लेकिन क्योंकि लीकर को लेना ज़रूरी है तो कंटेनर को अवॉइड भी नहीं कर सकते। बिल्कुल इस तरीके से कह रहे हैं लॉ को लेना ज़रूरी है तो रिचुअल को इग्नोर नहीं कर सकते। लेकिन उन्होंने गुड एंड बैड का जो आइडिया था उसको रिजेक्ट किया था। अभी हमने आपको बताया क्योंकि उन्होंने कहा था कि सिंपली इसको हम वेरीफाई या प्रूव नहीं कर सकते, ऐसा कुछ कंसेप्ट नहीं होता। राइट एंड ड्यूटी को भी उन्होंने यही कहा। फिर उसके बाद अगर हम ऑब्जेक्टिव वैल्यूज़ की बात करें तो उन्होंने कहा कि ऑब्जेक्टिव वैल्यूज़ की जब बात करते हैं वैल्यूज़ की, तो उन्हें साइंटिफिकली वेरीफाई या प्रूव नहीं किया जा सकता। आगे उन्होंने ये भी कहा कि वैल्यू जजमेंट जो होते हैं वो सिर्फ इमोशनल एक्सप्रेशंस होते हैं। आ, क्या होते हैं वैल्यू जजमेंट्स? इमोशनल एक्सप्रेशंस होते हैं, क्योंकि वो यूज़ करते हैं जजमेंट को, लेकिन एक्चुअल में जजमेंट वर्ड वो यूज़ नहीं करते, मतलब प्रॉपरली यूज़ नहीं, जजमेंट जैसा कुछ नहीं होता वैल्यू जजमेंट में, इमोशनली एक्सप्रेस किए जाते हैं। और इसी वजह से उनको जो है क्रिटिक्स का भी सामना करना पड़ा था और उनकी फिलोसफी को वैल्यू निहिलिज्म बोला गया था। अब आगे देखते हैं कि कार्ल ओलिवर क्रोना क्या कहते हैं। इन्होंने कहा कि सिंपल सी बात करके उन्होंने सारी बातें ख़त्म कर दी। उन्होंने बोला कि लो मैं अननेसेसरी जो है अपना टाइम नहीं वेस्ट करने वाला कि मैं डेफिनेशन बनाऊँ लॉ की। इसके अलावा वो कर रहे हैं कि डिस्क्रिप्शन और एनालिसिस करना है फैक्ट्स का, जो कि मैं करूँगा, मतलब फैक्ट्स क्या हैं, उनका डिस्क्रिप्शन, उनका एनालिसिस, ये अटेम्प्ट करूँगा। और लॉ की definition I don't want to discover. तो उन्होंने कहा क्या कि उन्होंने कहा कि जो लॉ होता है वो किस चीज़ पे बेस्ड होता है। उन्होंने लॉ को समझने की कोशिश करना चाहता हूँ, नेचर को समझना नहीं चाहता हूँ, क्योंकि कह रहे हैं कि अगर मैं नेचर को समझने की कोशिश करता हूँ तो वो अजम्पशन मुझे बनाने पड़ेंगे, और अजम्पशन बनाने के लिए बोल रहे हैं कि मैं रेडी नहीं हूँ, मुझे तो सिर्फ फैक्ट्स को एग्जामिन करना है। उन्होंने इन्वेस्टिगेट किया लॉ को, उसके नेचर को नहीं, क्योंकि वो ये कह रहे थे कि मुझे अगर नेचर के मतलब लॉ के नेचर को अगर मैं इन्वेस्टिगेट करने चलो चला जाऊंगा तो मुझे जो है अजम्पशंस बनाने पड़ेंगे, और अजम्पशन मुझे बनाने नहीं, मुझे फैक्ट्स देखने हैं। क्योंकि जब हमने रियलिज्म स्कूल की बात करें तो रियलिज्म स्कूल इसी चीज़ पे बेस्ड है कि क्या फैक्ट्स हैं, क्या एक्चुअल में है। आगे उन्होंने माना कि बाइंडिंग फोर्स लॉ का क्या होता है। उन्होंने कहा कि लॉ के जो बाइंडिंग फोर्स की बात करें तो कोई ऐसा लॉ के पीछे कोई बाइंडिंग फोर्स तो होता नहीं। बोल रहे हैं कि लॉ तब तक, बस वैलिडिटी की बात जरूर करी है उन्होंने कि वो लॉ तब तक वैलिड है जब तक इसका बाइंडिंग फोर्स है। जब इसका बाइंडिंग फोर्स नहीं रहेगा तब ये जो है इसकी वैलिडिटी खत्म हो जाएगी। लेकिन लॉ के पीछे कोई बाइंडिंग फोर्स होता है ऐसा ये नहीं मानते, इस चीज़ को उन्होंने रिजेक्ट किया।
आगे उन्होंने कहा कि जो बाइंडिंग फोर्स होता है ना, कोई बोलता है किसी चीज़ में है, कोई कहता है किसी चीज़ में नेचुरल लॉ भी, कोई कहता है नेचुरल लॉ में है, कोई कहता है विल ऑफ द स्टेट में है, कोई कहता है अनप्लेजेंट कॉन्सिक्वेंसेज में कि अगर कोई रूल तोड़ेगा तो कि भाई उसको ये रिजल्ट भुगतने पड़ेंगे, इस वजह से जो है लोग वो लॉ को जो है फॉलो करते हैं। भाई बाइंडिंग फोर्स की जब बात कर रहे हैं तो बाइंडिंग फोर्स उन्होंने कहा नहीं होता ऐसा कुछ भी। जैसे कि अभी वही बात है, कोई बोलता है नेचुरल लॉ है कि भाई अपनी इच्छा से मोरालिटी अंदर से आता है कि ठीक है करिए, आपको पालन करना चाहिए कानून का, बोल रहे हैं ऐसा भी नहीं है। कोई कहता है कि भाई जो अथॉरिटी है वहाँ से उन्होंने स्टेट है जो उन्होंने दिया है ये रूल फॉलो करने के लिए तो वो फॉलो करना है, इस चीज़ को भी नहीं मान रहे वो। फिर वो आगे बोलते हैं कि अगर आप ये फॉलो नहीं करेंगे तो आपको ये करना पड़ेगा, ऐसा कोई कंसेप्ट है, इस चीज़ को भी नहीं मान रहे। उन्होंने कहा कि बाइंडिंग फोर्स क्या है, वो इसकी वैलिडिटी में है, जैसे ही वो डिक्लेयर हुआ इनवैलिड वैसे इसका बाइंडिंग फोर्स गया, ये चीज़ उन्होंने मानी है, ठीक है ना। वैलिडिटी के ऊपर डिपेंड करता है और किसी चीज़ के ऊपर नहीं मानते हैं ओलिवर क्रोना। राइट्स की बात करें तो उन्होंने राइट्स को तो बहुत वॉइड सा होलो सा वर्ड मुझे लगता है, तो बोल रहे हैं कि एक कोर्ट जो होता है वो एक court could pronounce on a factual situation without calling right in it, मतलब फैक्ट्स पे या बेस पे डिसीजन लेगा, ये नहीं कि अधिकार है इसका बंदे का, इसको जो है न्याय मिलना चाहिए, ऐसा नहीं, फैक्ट्स के बेसिस पे उसको जो है न्याय मिलना चाहिए। और ये जो फैक्ट्स इवेंट्स हैं उनको उन्होंने टाइटल बोला है। कंक्लूजन क्या रहा ओलिवर क्रोना का कि लॉ क्या है वो certain set of social fact है और वो फैक्ट कैसे होंगे एप्लीकेशन ऑफ ओरिजिनल फोर्स पे डिपेंड करते हैं। फिर रोज के ऊपर आ जाइए तो अल्फ रोज है वो डैन जो है ये डेनमार्क के थे जिन्होंने deliberately normative character of law के ऊपर फोकस किया। उन्होंने नॉर्मेटिव लॉज के और डिस्क्रिप्टिव लॉज के जो कि फाउंड में किए गए हैं बुक्स में, मतलब जो बुक्स में मिलते हैं ऐसे लॉज को उन्होंने जो है डिफरेंशिएट किया, भाई नॉर्मेटिव लॉ ये है, डिस्क्रिप्टिव लॉ है, ऐसा उन्होंने देखा। उन्होंने बिलीव नहीं किया कि हमें इंटरप्रेट करना है लॉ को सोशल फैक्ट्स में, लेकिन वो इस चीज़ पे कंसर्न जरूर थे कि वैलिडिटी क्या किया है, तो वैलिड लॉ उनके हिसाब से थे। उन्होंने कहा कि उन्होंने जो वैलिडिटी की बात करी वो उस चीज़ से कंसर्न तो थे कि जो वैलिडिटी ऑफ लॉ है उस चीज़ से कंसर्न थे। उन्होंने कहा कि वैलिडिटी ऑफ लॉ को अगर हम देखना है तो वो कैसे देखेंगे, जैसे कि बाकी सारे लीगल रियलिस्ट थे उसी तरीके से इन्होंने भी लीगल ऑर्डर्स और पोजीशन ऑफ कोर्ट्स को देखने की कोशिश की। और यहाँ पर नॉर्म की बात करें तो उन्होंने कहा कि नॉर्म एक डायरेक्टिव है जो कि रिलेशन में है किसके, सोशल फैक्ट्स के। और आगे जब हम बात करते हैं, इन्होंने आगे क्या कहा कि जो वेरीफाई जो मतलब किस तरह से उनको वेरीफाई कर सकते हैं, तो फिर इस चीज़ में कहीं ना कहीं वो आगे बढ़ते हुए जो थे वो लीगल पॉजिटिविज्म की तरफ चले गए और इस चीज़ पे उन्होंने जो है क्रिटिसिज्म भी फेस किया। तो लीगल क्या बेसिकली इनलॉजिकल पॉजिटिविज्म की तरफ चले गए थे। और और उन्होंने अपनी book on law and justice में ये भी लिखा था कि there is only one world and one cognition. तो इस चीज़ के ऊपर भी बहुत सारी बातें हुई। उन्होंने कहा जो सारे साइंस है अल्टीमेटली वो कहाँ जाएंगे, वो एक ही तरीके की बॉडी ऑफ फैक्ट्स और एक ही तरीके के साइंटिफिक स्टेटमेंट्स के ऊपर बेस्ड हैं, वो क्या है, रियलिटी के ऊपर बेस्ड हैं।
और विच आर जो कि which are not purely logical, जो कि प्योरली लॉजिकल नहीं है, मैथमेटिकल नहीं है, बट क्या है, सब्जेक्ट टू एक्सपेरिमेंटल टेस्ट है। तो भाई ये हो गया scandinavian realism. तो इस चीज़ को हमने आज कंप्लीट कर लिया है रियलिस्ट को। आई होप आपको समझ में आ गया हो। तो आगे की क्लासेस के लिए भी बने रहिएगा, कुछ गलती हो गई हो तो क्षमा कर दीजिएगा, इंसान समझ के, ठीक है ना। Thank you so much.